36 गर में 33,000 शिक्षकों की भरती होगी शिक्षा मंत्री ब्रजमोन अगरवाल ने बड़ा बयान दिया उन्होंने कहा कि आचार सहीता अट्टे के बाद नोटिफिकेशन जारी होगा उन्होंने इसके लिए अधिकारियों को निर्देश भी दे दिये हैं अगरवाल ने कहा कि अबीजेपे ने जो वादा किया है वो पूरा होगा तो वही 36 गड़ के श्रमेकों के लिए खुश्श ख़बरी है सरकार ने इनका महेंगाई भथाथ 280 रुपय बढ़ह दिया है अब कुशल श्रमेकौ का वेतन 11 12,550 हो जाएगा कुशल श्रमेकों का वेतन जो है 12,330 होगा तो वही उच्छ कुशल श्रमेकों का वेतन 13,110 हो जाएगा दीपक वेच के बयान पर वनमंत्री का पलटवार सामनी आया है नकसलियों को नर्दोश बताने पर उन्होंने हमला बोला वनमंत्री केदार का शब्ने निशाना साधा बस्तर में हुई मौत में कॉंग्रस नेताओं का हाथ है ये भी कहा बस्तर के कई जगहों पर आम लोगों की मौत हो गई उसमें कॉंग्रस नेताओं का हाथ रहा है पखानजूर नाराणपुर की घटना को नहीं भूले, बीज़ेपी प्रदेश से नकसलवात खत्म करेंगी, ये बड़ी बातें कही गई है और सातिन साथ निशाना भी साधा गया पखानजूर की घटना को नहीं भूले, असीव राइप को जो कहलते हैं हमारे नगर पंचाज अध्यच रहे, उनको मारने में कांग्रेस के पदादिकार का हाथ रहा है, ये तो भारती यंता पार्टी की सरकार है, जो लगातार इस पर जाच परताल करके, ऐसे जो दोसी लोग हैं, उनको ततकाल जेल का रास्ता दिखा रहे हैं, कानूर से कोई बच नहीं सकता, आपको तो सुक्रिया आदा करना चाहिए, कि मानने विश्णू देव साइजी की सरकार लगातार हमारे पूरे छेतर को भयमुक्त बना दे हैं, 36 गड़ में कोई गैंग नहीं बचेगा, 36 गड़ में लॉरेंस विश्णूई गैंग की आहट पर डिप्टी सीयम विजय शर्मा ने बड़ा बयान दिया, उन्होंने कहा कि लॉरेंस विश्णूई हो या कोई और, 36 गड़ में ऐसे लोग बरदाश्ट तो नहीं किये जाएं पर फायरिंग करके अलावा लॉरेंस विश्णूई गैट से भी जुड़े हुए है। गेमिंग जोन हाथ से के बार न्यूजटीन की टीम ने राइपुर के गेमिंग जोन का रियालिटी चेक किया, जिसके बाद राजधानी के फायर सिफ्टी विभाग ने गेमिंग जोन में फायर सिफ्टी के जाच की और इसी दोरान खामिया पाए जाने पर तीन बड़े गे गुजरात के राजखोर्ट में गेमिंग जोन में पहुचे हैं, जहां हम यहां की सुरक्षा विवस्था, यहां की सेप्टी विवस्था की पढ़ने के लिए पहुचे हैं। तो किस तरीके से यहां पर विवस्था की गई है गुजरात के राज़कोट में गेमिंग जोन में आग लगी जिसकी चपेंट में आए 28 लोग काल के गाल में समा गए राज़कोट में हुए हासी के बाद म्यूसेटीर की टीम ने 36 गड़ की राज़धानी रायपुर के गेमिंग जोन में सुरक्षा की परताल की icky रायई की फैर के सर्की तक परते हाला वाने राज़को नीवा इसके इसके अलाद गोक आट मैं भी बाहरे लगा हुआ है और आपको मैं बता देरा हूं यहां फायर होजील लगा हुआ है सर यहां पे एक अंदर में लगा हुआ है ट्रेमपोलीन के अंदर इसके अलावा आपको अप्वेश में जहां से आयो होंगे उधर भी है और एक बाहर के एरिया में भी है सर न्यूजटीन की टीम के रियालिटी चेक के बाद राजधानी का फायर सेफटी विभाग भी जगा और रायपूर में संचालित 20 से अधिक गेमिंग जोन में फायर सेफटी की जाश रुकी इस दोराँ शेहर के तीन बड़े गेमिंग जोन में खामिया पाई गई जिन्हें फायर सेफटी विभाग ने नोटिस भी जारी किया और तुरंत यवस्था दुरुस्त करने की हिदायत दी है अभी हमने राइपूर का जो गेम जोन है उसका हमारे डिस्टिक फायर ओफिसर की द्वारा विजट किया गया है यहां राइपूर में हमने तीन गेम जोन का विजट किया है रिबाउंस पुनो और किंगनम अफ जोई वहाँ जो fire system लगाया गया है उसमें कुछ fire system की कम्या थी उनको ने देशित क्या गया है कि आप सारी fire system लगाया है गुजराप के राजकोट हादसे से सबक लेते हुए रायपूर fire safety विभाग ने gaming zone में सुरक्षा व्यवसा की जाच शुरू कर दी है और खामिया पाए जाने पर उन्हें ठीक करने की हिदायत के साथ कारवाई की चेतावनी भी दीचा रही है वहीं कुछ ऐसे भी gaming zone है जहां सुरक्षा के मुखता इंतिजाम किये गए है दावा तो खापी कर रहे हैं कि यहाँ पर बहतर सुरक्षा व्यवस्ता है हाला कि प्रसासन को जो राजधानी में कई game zone है उसकी भी परताल करनी चाहिए उसकी audit करनी चाहिए ताकि वो कितना safe है वो देख सके और आई अब दिखेंगे top 20